सत्रह सितंबर इंडिया के लिए एक बहुत हिस्टोरिक मोमेंट था, क्योंकि सत्तर सालों के बाद रफ्तार के किंग यानी चीते की हमारे देश में एंट्री हुई है। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारे देश से चीते कैसे एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त हुए, इन चीतों को नामीबिया से इंडिया लाने में क्या क्या एफर्ट्स लगे और जानेंगे उन आठ चीतों के बारे में जिन्हें इंडिया लाया गया। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है तो एंड तक बने रहना। चलिए समझते हैं चीते के एक्सटिंक्शन का इतिहास। कितना शॉकिंग है कि जिस देश में कभी चीतों की कोई कमी नहीं थी वहाँ एक्सटिंक्ट हो गए। इंडिया ने नाइनटीन फिफ्टी टू में खुद को चीता विलुप्त देश डिक्लेयर कर लिया। रीसेंट ट्वीट्स में I F S Parveen Kaswan ने बात की है कि चीते कैसे शिकार किए जाते थे और कैसे पालतू बनाकर रखे जाते थे। इस वीडियो को देखिए जहां चीते को चेन से बांधकर पालतू जानवरों जैसा रखा गया है। राजा रजवाड़ों के टाइम चीतों को जंगलों से पकड़कर महलों में लाया जाने लगा। वो अपने शिकार के शौक को पूरा करने के लिए भी चीतों की मदद लेते थे। कहा जाता है कि अकबर ने फिफ्टीन फिफ्टी सिक्स से सिक्सटीन ज़ीरो फाइव के अपने शासनकाल में करीब नौ हज़ार चीतों का कलेक्शन किया था। इंडिया में ब्रिटिश रूल शुरू होते होते एशियाटिक चीते तेज़ी से लुप्त होने लगे थे। कहा जाता है कि नाइनटीन फोर्टी सेवन में चीता को इंडिया में आखिरी बार देखा गया था। उस समय प्रेजेंट छत्तीसगढ़ के राजा रामानुज प्रताप सिंह देव ने देश के आखिरी तीन चीतों का शिकार कर उन्हें मार दिया। इसके बाद से चीते कभी नजर नहीं आए। नाइनटीन फिफ्टी टू में इंडियन गवर्नमेंट ने ऑफिशियली चीतों को इंडिया में विलुप्त घोषित कर दिया। अब समझते हैं चीतों का नामीबिया से इंडिया तक का सफ़र। चीतों को इंडिया में रीइंट्रोड्यूस करने का प्रपोजल दो हज़ार नौ में तब के एनवायरनमेंट मिनिस्टर जयराम रमेश द्वारा रखा गया था, लेकिन मई दो हज़ार बारह में सुप्रीम कोर्ट ने चीता के इंपोर्ट और रीइंट्रोडक्शन का काम होल्ड पर रख दिया। इस आइडिया को फिर से दो हज़ार सत्रह में रिवाइव यानी पुनर्जीवित किया गया नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट द्वारा, और सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार बीस में इस आइडिया को एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे क्लियर किया था। इन चीतों को इंडिया कैसे लाया गया? चीते जो इंडिया से विलुप्त हो गए थे उन्हें मध्य प्रदेश के Kuno National Park में सत्रह सितंबर को रिलीज़ किया गया। इन चीतों को project Cheetah के अंडर इंट्रोड्यूस किया गया है। इन आठ चीतों में पांच फीमेल्स यानी मादा है और तीन मेल्स यानी नर है। नामीबिया के कैपिटल विंडहोक से customised Boeing seven four seven aircraft पर इन चीतों को सत्रह सितंबर को ग्वालियर लाया गया। वहां से इन्हें Chinook Helicopter के जरिए Kuno National Park पहुंचाया गया। इन चीतों को international not for profit organisation Cheetah Conservation Fund ने उपलब्ध कराया है, जिसका हेडक्वार्टर नामीबिया में है।
चलिए जानते हैं कुछ और फैक्ट्स इन चीतों के बारे में। इन आठ चीतों में पांचों फीमेल्स की एज दो से पाँच साल के बीच है, जबकि तीन मेल चीतों की एज साढ़े चार से साढ़े पाँच साल के बीच है। नर चीतों में दो भाई हैं, दोनों एक ही झुंड के मेंबर्स हैं और मिलकर शिकार करते हैं। प्रोटोकॉल के तहत इन आठ चीतों को क्वारंटाइन पिंजरों में तीस दिनों के लिए अलग-अलग रखा जाएगा। इन चीतों पर नज़र रखने के लिए सैटेलाइट कॉलर आईडी की मदद ली जाएगी। गले में लगी सैटेलाइट कॉलर आईडी के हेल्प से उनके मूवमेंट्स और हेल्थ रिकॉर्ड करना आसान हो जाएगा। क्या आपने सोचा है कि चीते के लिए Kuno National Park को ही क्यों चुना गया? आइए देखते हैं। मध्य प्रदेश के कैपिटल भोपाल से करीब चार सौ किलोमीटर दूर श्योपुर ज़िले में कूनो नदी के किनारे पर है कूनो पालपुर वाइल्ड लाइफ सैंक्चुअरी। चीतों के रहने के हिसाब से इसे बेटर जंगल मानने की सबसे बड़ी वजह ये थी कि यहाँ के जंगलों में इंसानों की आबादी बेहद कम है। इसके अलावा यहाँ खाने की वो चीज़ें मौजूद हैं जो चीते काफ़ी पसंद करते हैं। इसके अलावा यहाँ चीतों के शिकार के लिए कई और जानवरों को भी लेकर छोड़ा गया है। ऐसे में माना जा रहा है कि इस इलाके में चीते आसानी से सरवाइव कर सकते हैं। कुछ एडिशनल फैक्ट्स चीतों के बारे में। एशियाटिक चीते जो सिर्फ ईरान में पाए जाते हैं, उनका I U C N status critically endangered है। वहीं अफ्रीकन चीते का I U C N status vulnerable है। एशियाटिक चीते साइज़ में अफ्रीकन चीतों से छोटे होते हैं। I hope इस वीडियो से आपको ब्रीफली चीता रीइंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट के बारे में समझ आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।